बिस्मिल्यार रह्मान रहीम, मेरा नाम डॉक्टर अबास है, मैं रहीम मुबरक पॉली कलीने के बहाग पे मनुमाती वीडियो बनाता हूँ आज का हमारा टॉपिक अफ डिसकेशन है कीटो डाइट इससे पहले अगर आप लोग ने हमरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को भी प्रेस कर लें ताके आने वाली हर वीडियो आपको टाइम पे मिल सकेए तो लेट स्टार्ट कीटो डाइट क्या है? कीटो डाइट एक डाइट की ऐसी किसम है जिसमें आप कर्बोहेड्रेट्स कम कर देते हैं इस्तमाल करना और फैट्स और प्रोटीन का इस्तमाल करना ज्यादा कर देते हैं तो यह प्रॉसेस कैसे होता है? इस process में जब आप carbohydrates यानि के sugar कम इस्तमाल करते हैं तो क्या होता है? बाडी का एक system है कि fats को utilize करना शुरू कर देती है जब fats utilize होते हैं तो उनसे ketone bodies बनती हैं जिसको ketosis कहते हैं इसलिए इस diet का नाम भी keto diet रखा गिया है अब इसमें होता क्या है? कि आपने glucose कम इस्तमाल किया glucose ना होने की वज़ा से brain ने signal भीजे डिफरेंट जगाओं पे तो fat की mobilization स्टार्ट हो जाती है fat की mobilization जब स्टार्ट होती है तो उसकी breakdown होती है breakdown में क्या होता है? कि ketone bodies बनती है उसके साथ साथ हमें glucose भी मिलना शुरू हो जाता है fat stores होते हैं वहां से बनता है अब वो fat stores कहां पे होते हैं वो आपकी belly के अंदर भी हो सकते हैं thighs के chest के अंदर भी हो सकते हैं तो fat's वहां से जब store fat वहां से breakdown होगी हो उसकी वो utilize होना शुरू हो जाएगा तो automatically वो कम होता जाएगा जिससे आपकी obesity कम होती जाएगी मोटापा आपका कम होता जाएगा अब sugar आपने कितना इस्तमाल करनी है sugar आप maximum अगर इस्तमाल करना चाहें externally लेना चाहें तो वो 50 gram से ज्यादा नहीं होनी चाहिए अब मैं आपको सीधी सी एक example दूँ 50 gram sugar आप कैसे कर सकते हैं for example आपने एक कप चाह पी morning time में तो उसमें आपने एक चमाचीनी का डाला तो उससे 15 gram तक sugar तकरीब आ जाती है 10 to 15 gram तक और इसी तरह आपने एक 6 इंच की चोड़ाई वाली रोटी खा ली तो उसमें भी 15 gram carbohydrates हो गए तो कितने हो गई है 30 gram और अगर आपने एक छोटा सा साथ में सेब भी ले लिया तो उसमें भी 15 to 20 gram sugar के हो गए तो total आपने 50 gram sugar ले लिया अब मजीद कोई sugar आप नहीं ले सकते यानि के ना कोई fruit खा सकते हैं ना मीठी चाय पी सकते हैं और ना ही कोई रोटी खा सकते हैं क्योंकि रोटी के अंदर भी carbohydrates होते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि 6 inch की चुड़ाई वाली एक रोटी में 15 gram तक carbohydrates होते हैं चुँकि आप carbohydrates को कम कर देते हैं तो body क्या करती है अंदर ही carbohydrates बनाना शूरू कर देती है तो इसलिए परेशान ना हो के body के energy की requirement तो carbohydrates है वो carbohydrates बाडी अपने अंदर बनाना शूरू कर देती है इसलिए उसके बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है अब carbohydrates को less करके तो आपने खाना क्या है बिल्कुल minimum level के carbohydrates होते है और उसके अंदर proteins और fats ज्यादा होते है और fats भी वो होते हैं जो आपको फैदा मन देता है यानि HDL की fats की एक किसम है जो के heart की patients के लिए बहुत अच्छी होती है वो fats उसके अंदर होते हैं आप उनको बिला जिज़ा के इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन उसमें नमक वगयरा नहीं लगा ना अगर आप blood pressure के patient हैं तो उसके बाद उसका फैदा क्या है एक्स इस्तमाल करने का फैदा क्या है एक्स इस्तमाल करने का फैदा यह एक तो दो अन्लू से आपका प्रेट बिल्कुल भर जाता है जैसे आपने दो रोटियां खाई हुई हूई हूई हूँ और दूसरा फिर क्या होगा कि कम अगर से कम 6-7 घंटे आपके आराम से गुजर जाते हैं इसके साथ लेकिन एक बात याद रखें कि आपने पानी का इस्तमाल ज्यादा से ज्यादा करना है क्यूंकि आप कार्बोहेडियर्स नहीं ले रहे हैं और इसी तरह आपने बहुत सरी चीज़ों को रोका हुआ सीज़ों को उसके साथ और फैट के लिए आपने अपनी इनरीमन किक बना है पूरा करने के लिए पानी का इस्तमाल ज्यादा ज्यादा करना है उसके बाद आप ने सबज्युन में क्या ले लेना है सबज्युन में फूल्गोभी भी ले सकते हैं लोकी ले सकते हैं टोमाइटो, लेमन यह चीज़ें यूज़ कर सकते हैं सबज्यू के लिए अगर फ़ेट्स की बात की जाए तो आप क्होंसेrafts यूज़ कर सकते हैं, चर्बी आपने बिल्कुल इस्तमाल नहीं करनी, जो के ट्रांस फैट्स होते हैं, आपने कुकिंग ओयल यूज़ करने हैं, कुकिंग ओयल में अगर आपको ओलिव आईल मिल जाए, जैतून का तेल मिल जाए, तो बहुत अच्छा है, उसके साथ साथ आप अपना फैट्स को बहुत कम दिनों में कम कर सकते हैं, कम मस कम भी अगर आप कीटो डाइट को थ्री मंस तक कांटीनू करते हैं, तो तीन मंस के अंदर अंदर आपका बीस से पचीस किलो वज़न कम हो सकता है, एक बहुत अच्छी आप्शन है जो आप बगार कोई इस मामले में, तो आप नीचे कमेंट्स में आके कमेंट करें, हम इन्शालला पूरी कोश्रे करेंगे, जल्दी से जल्दी आपको जवाब दें, शुक्रिया